हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑनलाइन स्टेडी पॉइंट, आज से हम लास्ट सिक्स मन्त की करने फर्की एक सिरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें प्रती दिन आपको एक वीडियो देखने को मिलेंगी, फ्रेंड्स आप लोग ने मेरे डेमो क्लासे देखा हैं, और मैंने आपके सभी के फीडबैक और कमेंट को पढ़ा है, और उस पर कारी करना स्टार्ट किया है, आपकी कमेंट्स और फीडबैक के लिए बहुत बहुत देनी बात, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, पहला कोशन है अंतराष्ट्य श्रम दिवस कब बनाया जगया है, अंतराष्ट्य श्रम दिवस या श्रमिक दिवस कब मनाया गया, तो इसका राइट अंसर रजगा, अंसर नबर A, फर्स्ट मई को जो है अंतराष्ट्य श्रम दिवस मनाया जाता है, देखिए यही अगर बात करें कि एक मई को जो है महाराष्ट्य दिवस और गुजरात दि साइंक्त नौसानिक अभ्यास वरूण 19.1 किन देशों के बीच किया गया, तो वरूण 19.1 किन देशों के बीच स्टार्ट किया गया, तो इसका राइट अंसर नमबर, भारत और फ्रांस, तो भारत और फ्रांस के बीच में 19.1 का जो है ये नौसानिक अभ्यास शुरू किया ग अगर बात करें फ्रांस की तो फ्रांस की कैपिटल है पैरिस और यहां के मुद्रा है यहां की मुद्रा है चलिए अगला कोशन है ITTF रांकिंग में टॉप 25 में पहुचने बाले पहले भारती कौन मने है तो पहले भारती कौन है तिसका राई वाउन से जगा answer नबर A जी सातियान देखिए जी सातियान चैनी के एक रहने वाले भारती टैनिस कला रही है और इनको जो है टॉप 25 में इस्थार मिला है देखिए यह जो रैंकिंग जारी किया ITTF ITTF के फुल फॉर्म क्या होता है International Table Tennis Federation और इसका Headquarter है Louisiana Switzerland यह आप ध्यान रखेंगे ITTF का Headquarter Louisiana Switzerland में है अगला कॉशन है किस देश ने Shield नमक लेजर सिस्टम शुरू किया है तो शिल्ड नमक लेजर सिस्टम किस देश ने शुरू किया तो इसका राइट हैंसर होजएगा answer number C America तो अमेरिका ने शिल्ड नमक लेजर सिस्टम शुरू किया इस शिल्ड का फुल फॉर्म क्या है देखिए शिल्ड का फुल फॉर्म होता है Self-Protected Self-Protected High Energy Laser Demonstrator देखिए इसमें क्या होगा कि यह आप देखने होगे कि फ्लाइट है कोई फ्लाइट है उसके आगे से कोई भी चीज अगर आएगी तो इसको जो है यह लेजर के थूरू नस्ट करेगी और इसमें इस सिस्टम के according जो क्या होगा सतह से हवा और हवा से हवा में launch की गए जितने मिजाईल है उससे जो ही विमान की शुरक्षा मिल सकती है अगर बात करें अमेरिका की तो अमेरिका की जो राज़दानी है Washington DC और यहां के मुद्रा है अमेरिकी डॉलर और यहां के बर्तमान प्रेसिनेंट है डॉनल्ड ट्रम्प यह आप सभी को पता होगा देखिए अगर बात करें राहूल डर्बिन की राहूल डर्बिन आपको पता होगा अब पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं और इनको हाली में ICC Hall of Fame में शामिल किया गया और यह पांचवे जो बैखती है इनको जो हौल of Fame में शामिल किया गया आपको कमेंट सेक्शन में यह बताना है कि इससे पहले जो चार खिलारी है उनके नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताने हैं देखिए यहां पर बात करें रवी शास्तिरी यह भारती क्रिकेट टीम के बरतमान कोच हैं और ग्रहम रीड जो है भारती हौके टीम के बरतमान को रग गया होने जिसका राइड अंसर जाएगा आज़ है अँलिक्ष्ट एक रैपर हैं और इनको चनलोड इसका आच कर अरूशन है एक राइपल राइंक्किंग वर्ड नंमबर एक महीला खिलाडी बन गिया तो वर्ड नमबर एक महिला के लाड़ी कौन बनी है तो इसका राइट अंसर जगा आंसर नमबर डी अपुर्वी चंदेला अपुर्वी चंदेला जो है यह वर्ड नमबर वन बन गिया और यह जो है जैपूर से बिलॉंग करती है और इन्होंने 2020 के ओलंपिक कोटा भी हर्षिल किया यह आप ध्यान रखिए और यह जो रैंकिंग जारी कौन करता है यह जारी करता है ISSFN की इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन यह जारी करती है रैंकिंग और इसका जो ISSF का मुख्याला है म्यूनिक जर्मेनी में इसका मुख्याला है और सर्वश नागरिक पुष्का से किससे समानेज किया गया तिसका राइट हैं सोज़ेगा आंसर नबर ए एस किरांड कुमार्ड और यह इजरो के पूर्व अध्यक से भी रह चुके हैं बरतमान में जो इजरो के अध्यक से वह है के सिवन यह आप द्यान रखेंगे देखें जी अगला कुशन है गेम चेंजर किस क्रिकेटर की आटो बायोग्राफी है तो इसका राइट अंसर रोज़ेगा आंसर नबर डी शाहिद अफरीदी शाहिद अबरी ने यह किताब पत्रकार वजाहत S के साथ मिलकर लिखा है और इसके लाबर सचिन दंदुलकर की एक बायोग् अगला कुशन है भारतिय वॉलीबल टीम का कोच किसे निउट किया गया तो भारतिय वॉलीबल टीम के कोच जो निक्ति गएगे ड्रेगन मिहाई लोविच अंसर नबर सी इसमें करेक्ट होगा और देखिए सोजड मारी जेने यह जो है भारतिय महीला हौके टीम के कोच है और रानी रामपल जो है भारतिय भारतिय महीला हौके टीम के कैपटन है अभी पत्रवान में अगला कुशन है विके कृश्न मेनन्द पृसकार से किसे समद्र किया गया गया जी डी रौबट को उता है निकि आंसर नबर से में ए करेक्ट हो जाएगा देखिए इसके अलबा लीला था जगुडी जो उनको 2018 में इनको जो है व्यास समान दिया गया था और उनकी एक रचना थी जितने लोग उतने प्रेम और नासीरा सर्मा इनको 2019 के लिए व्यास समान के लिए जो है नॉमिनेट किया गया ये आप ध्यान रखेंगे अगला कुशन है व्यास से दिबस कब मनाया जाता है व्यास से दिबस कब मनाया जाता है व्यास से दिबस कब मनाया जाता है तो इसका राइट अंसर हो जगा आंसर नमबर ए पांच में को व्यास से दिबस मनाया जाता है और ये में के पहले सेंड़े को हर साल मनाया जाता है औ और 2019 की अस्थमा डे की जो थीम थी स्टॉफ और अस्थमा उन नौ जन्मरी को भारती प्रवसी दिवस मना जाता है और इस बार जो है प्रवसी दिवस 2019 मना गया था वारांडसी में अगला कॉशन है पहली एंटी नकसल महिला कमांडो इनिट की तैनाती किस राज्य में की गई तो किस राज्य में की गई तो इसका राइट आंसर जगा आंसर नौबर भी इस दस्ते इस यूनिट का जो नाम है दंतस्यवरी लडाकु दस्ता ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे अगला क्वेशन है जलवायू आपातकाल की घोशना करने वाला दूसरा देश कौन बना तो दूसरा देश कौन बना तो इसका राइट अंसर जगा अंसर नंबर ए आर तो पहला देश कौन सा था पहला देश था ब्रिटेन तो ब्रिटेन की अगर बात करें तो ब्रिटेन जिसको हम यूके भी कहते हैं तो इसके अंतरगत चार देश शामिल है यूके जो है एक कंट्री नहीं है ये चार कंट्री का मिलके बना है जैसे इसमें इंगलेंड उत्र शेरपा की बैठक कहां पर संपन हुई थी इंडिया ब्राजिल साथ शेरपा की ब्याच कहा पर शुरू हुई थी इसकी बैठक हुई थी कोचीन में थो आसर रिन्हों balanced होगा देखिए यहां पर दक्षिन हपर के спрос की estimates यह यह capital है Cape Town देखिए निजितल होती है आप शाओत अफरिका की और प्रिटोरिया वहां के कारी-कारी जाज़ता नहीं है तो यतनी चीज़ आप ध्यान रखेंगे इसके अलावा जो साओत अफरिका पूरे वर्ड में एकमात ऐसी देश है जिसमें फुडवाल, क्रिकेट और रग्बी विश्टकप की मेज़मानी की है तो इतनी चीज़ आप ध्यान रखेंगे अगला कुश्चन है, लॉंगेस्ट डांसिंग मैराथॉन में किसने गिनिज बुक वर्ड रिकॉर्ड बनाया है तो इसका राइट अंस हो जेगा अंसर नमबर भी बंधना, देके बंधना जो है नेपाल की रहने वाली एक नत्यकी है जिन्होंने 126 गंटे लगादार डांस करके ये रिकॉर्ड बनाया और इन्होंने कला मंडलम हेमनता भारती जो नत्यकी है उनका 120 गंटे 15 मिनिट का जो है रिकॉर्ड उनने तोड़ दि इसका राइट आंसर जागा, आंसर नमबर C, आठ माई, तो आठ माई को जो विश्य रेट क्रॉस दिवस मना जाता है और इसकी इस बार जो थीम थी, हैस्टैग लव, इस बार की थीम थी, देके हर कोश्य में जब भी दिवस का आता है इसमें थीम बहुत ही इंपॉर्टें देखे, ग्यारा माई को मना जाता है रास्ट्रिय प्रवद्दगी दिवस और पच्चीज में को आपको पता को कि वोटर डे मना जाता है हर साल, तीन माई को विश्य प्रेस सतनता दिवस मना जाता है, तो इतनी सी आप इस कोश्यन से ध्यान रखेंगे, अगला कोश्यन है, किस देश ने fake news कानून पारित किया है तो कौन सा देश है जिसने fake news कानून पारित किया है तो इसका right answer जगा answer नमबर A सिंगापूर इन्होंने फर्जी खबरों के प्रसार पर अंकुस लगाने के लिए ये कानुन परित किया है और देखिए इसके अलाबा एक important fact है सिंगापूर जो की प्रेस सुचकंग जारी करने वाले जो और्गनेशन है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स उसका headquarter भी सिंगापूर म और इसके अलाबा देखिए कि इनको 2003 में पदम श्री अवर्ड से भी सम्मानित किया गया और इनको आधुनिक विदी शिक्षा के जनक भी कर जाते हैं अगला question है किसने 2019 year of next of keen के रूप में घोशित किया है तो इसका right answer हो जगा answer number a भारती थलसेना ठीक है भारती जो थलसेना है उसके अद्धक्ष है जनरल विपिन रावत, वाई सेना अद्धक्ष है राकेश कुमार सिंग भदोरिया और नौ सेना अद्धक्ष जो है एडमेरल करमभीर सिंग किस देश ने दुनिया की पहली zero waste flight शुरू किया है तो किस देश ने शुरू किया है तो इसका right answer हो जगा answer number a अस्ट्रेलिया तो अस्ट्रेलिया ने जो है zero waste flight शुरू किया है और यह वहां की एरलाइन्स कंटास ने शुरू किया और इसमें जो यातिर को जो भी चीज प्लास्टिक से कवर होगा ऐसे समान नहीं दिये जाएंगे और ऐसे समान का ऐसे पदारतों का इस्तमाल किया जाएगा जो recycle किया ज अमुल ने जो है यह अफगनिस्तान डीम को sponsor किया था देखिए और अमुल जो है एक दूद की company है और इसका मुख्याला आनंद एक जगह है गुजरात में वहां पर है और देखिए आनंद को जो है देश की दूद की capital भी कहा जाता है इसके लबागा जो यह बाइजूस दे जो है इसको सम्मानित किया गया एना हैथवे को तो आंसर नंबर सी में correct हो जाएगा देखिए इसमें ओलेबिया कोलमेन जो है इनको 2019 आसकर में वेस्ट एक्टरिस का अवाड़ दिया गया और वहीं आसकर में बेस्ट सपोर्टिंग एक्टरिस का अवाड़ दिया गया आजिब गांदी अंतरास्टी हवाड़ देखिए इसमें इसको जारी किसने किया एर हैल्प ने जारी किया है और इसकी most important चीज़ें कि तीन शीर्ष हवाड़ दिया कौन है पूरे विश्व में वह है कतर का हमाद अंतरास्टी हवाड़ टोक्यों अंतरास्टी हवाड़ और अंतरास्टी हवाड़ ये में तीन सीर्ष हवाड़ देखिए तो इनको आप ध्यान रखेंगे अगला कॉशन है 2020 महासागर समयलन का आईजन कहां किया गया तो 2020 महासागर का आईजन कहां किया गया तो इसका राइट अंसर हो जगा अंसर नमबर A लिजबन देखिए किस न किया किया संग्त राष्ट महासावा की दरा ये जो है United Nations General Assembly की द्वाराu इसका आईजन किया गया और इसका उद्देश कया है कि महासागरू समुध्रों और जो समुद्री सैंसादा नहें उसका जो है अदियर साही से उप्यूक के जाए इसकी बढ़नावा के लिए अगला कुशन है किस देश ने विसकी सबसे तीज बुलेट ट्रेन का परिक्षन किया है तक किस ने परिक्षन किया जिसका राइट अंसर जगा अंसर नमबर डी जपान देखिए यह जो ट्रेन है बुलेट ट्रेन यह लगबग 400 किलमेटर प्रतिघंटा चलने में सक्चम होग और इसका जो सुवांकर है 2020 Summer Olympics का उसका सुवांकर है मेराई तोवा यह आप ध्यान रखेंगे अगला कुशन है तो जो टीम नेत्रत की निर्क्षन किया था जांच किया तो इसके जो नेत्रत की थी ति यह चीज आप ध्यान रखेंगे इसके लबाब कहला स्रत्यार्थी और मलाला इसिव जाई इनको 2014 में सैंक्ति रूप से शांती में नोबल प्रिस्कार दिया गया था कहला स्रत्यार्थी और मलाला इसिव जाई को अगला कोशन है 2019 स्पैनिश ग्रांड पी किस ने जीता तो इसका राइट अंसर होजेगा आंसर नमबर बी लुईस हैमिल्टेन ने जीता है और लुईस हैमिल्टेन जो है यह मर्सिटीज के एक ड्राइबर है बोल्टारी बोटास यह भी मर्सिटीज के ड्राइबर है और मैक्स बस्ता पें यह जो है रेड बुल के ड्राइबर है और सविस्टेन बैटल यह फरारी के ड्राइबर है यह चीज़ अब दें कई पर अग्जामें पूछ लिया जता है सव सरवादिक विकेट लेने में स्पिनर बनी है सना मीर तो आंसर नमर बी करेक्ट हो जाएगा और सना मीर जो है एक पाकिस्तानी स्पिनर है और इन्होंने जो यह सरवादिक विकेट लेने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है अगला कॉशन है आईपील 2019 में औरेंज कप विजिता कोन है तो आईपील 2019 में औरेंज कप विजिता है डेविड बारनर तीजीज आप ध्यान रखेंगे औरेंज कप किन को दिया था है जो की सबसे ज़्यादा रन बनाते हैं टेके 2019 आईपील के बात करें तो मुमाई इंडियन्स ने चैने सुपर किंग को हरा कर चौती बार यह जो है आईपील का जो खिताब अपने नाम किया था और इसमें परपल कैप दिये गया था जो है यहाँ पर इमरायन ताही को और सनराजर हैदरबात के जौनी बेर स्टो क को जो है व्यक्तिकर दिस्कोर सबसे ज्यादा व्यक्तिकर स्कोर बनाना ने बनायता है 114 रन तो फ्रेंड्स यह रहा आज का हमारा लास्ट 6 मंत का करेंटर पर कैसा लगा वीडियो आप हमें करके जरूर बताईए और स्टड़ी ऑनलान स्टड़ी पॉइंट को जरूर सब् के थार थार बनायता है